डुमरी उपचुनाव में सूर्य सिंह बेसरा को धोखा मिलने के बाद सूर्य सिंह बेसरा ने लिया बड़ा एक्शन। ऐसे उम्मीदवार से की मुलाकात जिससे Hemant Soren और सुदेश महतो को हार की सता रही है डर। उस उम्मीदवार और पार्टी का नाम सुनकर चौंक जाएंगे आप। इस वीडियो में आप बने रहे, हम आपको इस खबर की पूरी जानकारी बताते हैं। नमस्कार, सोशल संवाद में आप सभी का स्वागत है। दरअसल डुमरी उपचुनाव का बिगुल बज चुका है और सभी पार्टी चुनाव प्रचार में लग गई है। ऐसे में सूर्य सिंह बेसरा को डुमरी उपचुनाव में बड़ा झटका लगा है। झटका इसलिए लगा है क्योंकि उनके पार्टी में रहे केंद्रीय सचिव बैजनाथ महतो ने झारखंड पीपुल्स पार्टी से नामांकन किया था। फिर पर्चा दाखिल करने के 48 घंटे बाद आजसू पार्टी के सुप्रीमो सुदेश महतो के साथ प्रेस वार्ता कर बैजनाथ ने नामांकन वापस लेने की घोषणा कर दी, जिसके बाद झारखंड पीपुल्स पार्टी के अध्यक्ष सूर्य सिंह बेसरा ने आजसू के केंद्रीय अध्यक्ष सुदेश महतो पर काफी गंभीर आरोप लगाए। सूर्य सिंह बेसरा ने सुदेश के साथ गोमिया विधायक लंबोदर महतो, पूर्व विधायक उमाकांत रजक और आजसू पार्टी के प्रवक्ता देवशरण भगत पर प्रत्याशी के अपहरण का आरोप लगाया था। साथ ही आरोप भी लगाया कि इन चारों ने डुमरी से उनकी पार्टी के प्रत्याशी बैजनाथ महतो के कार्यालय पर हमला बोलकर प्रत्याशी बैजनाथ का अपहरण कर लिया। इसके साथ ही सूर्य सिंह बेसरा ने आवेदन में यह भी कहा है कि अपहरण करने के बाद बैजनाथ को अज्ञात स्थान पर ले गए। यहाँ पर बैजनाथ को डराया धमकाया गया, साथ ही साथ करोड़ों का लालच दिया गया। इसके बाद बैजनाथ को मीडिया के सामने लाया गया और फिर एक बयान दिलवाया गया कि वे नामांकन वापस लेंगे और डुमरी से आजसू प्रत्याशी यशोदा देवी का समर्थन करेंगे। पर इसी बीच सूर्य सिंह बेसरा ने आजसू को हराने के लिए बड़ा कदम उठाया। दरअसल जानकारी के अनुसार उन्होंने ओवैसी की पार्टी के प्रत्याशी अब्दुल मोबिन रिजवी से मुलाकात की है और वह डुमरी चुनाव में उन्हें समर्थन भी कर सकते हैं। इधर सूर्य सिंह बेसरा के एक्शन के बाद डुमरी उपचुनाव को लेकर हलचल मच गई है। इधर आजसू पार्टी के सुप्रीमो सुदेश महतो भी सूर्य सिंह बेसरा के इस निर्णय से चिंतन में आ गए। दरअसल सूर्य सिंह बेसरा ने ऐसा एक्शन इसलिए लिया क्योंकि बैजनाथ महतो ने नामांकन वापस कर लिया, जिसके बाद सूर्य सिंह बेसरा ने सुदेश महतो पर आरोप भी लगाए थे। इधर आपको बता दें कि डुमरी उपचुनाव में जेएमएम की ओर से बेबी देवी, आजसू की तरफ से यशोदा देवी है, पर बेसरा के द्वारा ओवैसी के पार्टी को समर्थन देने के बाद ये चुनाव त्रिकोणीय हो गया है। आपको क्या लगता है कि बेसरा के एक्शन के बाद डुमरी उपचुनाव का समीकरण बदलेगा या नहीं? कमेंट सेक्शन पर जरूर बताएं। तब तक के लिए देखते रहे सोशल संवाद। मैं आकाश, जय हिंद।